मेरा जो मौसेरा भाई है उसको Police गिरफ्तार किया, मेरे बेटे को तो बाद में। मौसेरा भाई लालधारी यादव थाने में था तो उसको कहा जो तुम चालीस हजार रुपया दो तब तुमको छोड़ेंगे। सर, सरकार मतलब से पूछ के मतलब वो दरोगा चालीस हजार रुपया मांगता है, उसके मन में जो हम तो मांग करते हैं जो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
कार्रवाई होगी इस दरोगे पे?
जो सरकार क्या कार्रवाई करेगी वो तो सरकार का काम है। हमारा बेटा तो जेल में है, अब अब मतलब कानून मतलब उसको जेल देगा या मतलब बेल नहीं देगा। बेल तो मतलब जज साहब देते हैं, मजिस्ट्रेट साहब देते हैं। न्यायपालिका में सारे लोगों को भरोसा है, हमको भी भरोसा है। मेरे बेटे को निश्चित रूप से मतलब जमानत होगा और वो बाहर आएगा।
नमस्ते, मेरा नाम अभिजीत है, आप News4Nation देख रहे हैं। देखिए, एनडीए का 12 तारीख का बहुमत परीक्षण था। बहुमत परीक्षण से पहले बीजेपी के तीन विधायक जो चर्चा में रहे उनमें से एक नाम था mishri lal yadav का। Mishri Lal Yadav दरभंगा के अलीनगर से विधायक हैं। आपको बता दें, जिस तरीके से सम्राट चौधरी ने कहा था कि जो हमारे पांच विधायक हैं उनका भी इलाज होगा, उसके बाद से Mishri Lal Yadav जो हैं वो सड़कों पे उतर गए। क्या क्या मामला था, क्यों सड़क पे उतरे, हम जानेंगे Mishri Lal Yadav से ही। क्यों सड़क पे उतरना पड़ा आपको सर?
देखिए, लालधारी यादव मेरा मौसेरा भाई है और मेरे घर से पाँच किलोमीटर की दूरी पर उनका घर है और Police उनको गिरफ्तार किया। उस गिरफ्तारी में छोड़ने के लिए उन्होंने चालीस हजार रुपये की मांग किया और मेरा पुत्र उनसे आग्रह किया जो ये हाई कोर्ट से मामला मेंटेनेंस का केस था, उनकी पुतोहू उन पर मुकदमा किया था, हाई कोर्ट से मामला मटेरियलाइज हो गया है, कंप्रोमाइज हो गया है, इसको छोड़ दीजिए, अगर वारंट भी होगा तो वो कोर्ट में सरेंडर कर जाएगा।
आपके बेटे सरेंडर कर जाएंगे?
नहीं नहीं, मेरा बेटा नहीं, मेरा जो मौसेरा भाई है जिसको गिरफ्तार किया Police, यही तो मामला है, मैटर समझने की बात है।
अच्छा अच्छा,
मेरा जो मौसेरा भाई है उसको Police गिरफ्तार किया, मेरे बेटे को तो बाद में।
अच्छा, पहले आपके मौसेरे भाई को गिरफ्तार करती है Police, उसके बाद आपके बेटे को।
बेटे,
आखिर बेटे को क्यों गिरफ्तार की?
मैं बता रहा हूं ना, जो मतलब मेरे मौसेरे भाई को जो गिरफ्तार किया तो मेरे बेटा, मेरा जो पुत्र है धीरज यादव, उन्होंने फोन किया जो इनका जो मुकदमा है वो कंप्रोमाइज हो गया है हाई कोर्ट के हस्तक्षेप से, वो अगर उस पर वारंट है तो छोड़ दीजिए, वो जाएगा कोर्ट में सरेंडर कर जाएगा। वो मान भी गए, जो कहा जाए ठीक है हम देख लेते हैं। लेकिन जब मतलब हमारा मौसेरा भाई लालधारी यादव थाने में था तो उसको कहा जो तुम चालीस हजार रुपया दो तब तुमको छोड़ेंगे।
थानादार कहा।
थानेदार कहा, वो देने से इनकार किया, कहा जो गरीब आदमी है, सही माने में वो गरीब आदमी है, कहाँ से हम चालीस हजार रुपया देंगे। तो उन्होंने पुनः हमारे पुत्र को फोन किया जो धीरज यादव है, उसको फ़ोन किया तो वो फ़ोन पर दोनों को क्या बातचीत हुई थानेदार और उनको, वो मुझे जानकारी नहीं, लेकिन थानेदार काफ़ी गुस्से में आ गए और मेरे मौसेरे भाई को जो गिरफ्तार था थाने में उसको गाली गुप्ता किया, उसके साथ अभद्र व्यवहार भी किया, कहा जो साले तुम्हारा कौन होगा मिश्री लाल, तो उन्होंने कहा जो मेरा मौसेरा भाई है। मेरे बारे में भी दरोगा अपशब्द बोला वहाँ और मेरे बेटे के बारे में भी अपशब्द बोला। और उस
आप बड़ा आरोप लगा रहा, आप कह रहे हैं हमारे बेटे का एनकाउंटर भी हो सकता है।
देखिए एक चीज मैं बता रहा हूँ, दरोगा कहा मेरे बेटे के बारे में जो हम साले को गोली मार देंगे, इसका परिणाम हमको जो भुगतना पड़ेगा हम भुगतेंगे। इसीलिए मुझे शंका था जो मेरे बेटे को इनकाउंटर न कर दे। कार
सरकार आपका है, प्रशासन पे आप आरोप लगा रहे हैं चालीस हज़ार घूस का, क्या लगता है कार्रवाई होगी?
देखिए सर, सरकार किसी को कहता है, सर सरकार मतलब से पूछ के मतलब वो दरोगा चालीस हजार रुपया मांगता है, उसके मन में जो हम तो मांग करते हैं जो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, निश्चित रूप से कार्रवाई होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, हमें तो है।
कार्रवाई होगी उस दरोगे पे? होनी चाहिए। अच्छा, क्या लगता है जिस तरीके से फ्लोर टेस्ट में आप चर्चा में रहे, सम्राट चौधरी इलाज की बात करते हैं, क्या उसका कुछ?
अरे वो हाँ। अरे मैं देखिए ये जो घटना है उससे मतलब कहीं लेना देना उन सभी बातों को नहीं है।
अच्छा, भाजपा बारह तारीख से पहले बड़ी तैयारी करे, दो तीन दिनों से तैयारी कर रही थी,
अब वो बात मुझे जानकारी नहीं है, मेरे पार्टी में प्रचलन है जो पार्टी का जो नीतिगत मामला है, देखिए पार्टी का जो नीतिगत मामला है उसमें पार्टी का हर एक मतलब
लेकिन तो आप आखिर लेट इतना लेट क्यों आए? तो आप कहाँ साथ थे ना, नहीं साथ थे ना, आप बोध गया भी नहीं गए, फिर जब बहुमत परीक्षण के दिन भी आप लेट आए,
देखिए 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 घटना का आप विषय से विषयांतर मत होइए। मेरा कहना है जो जो घटना घटी है जिसमें मेरे पुत्र को गिरफ्तार किया है, उसमें मेरे मौसेरा भाई को गिरफ्तार किया और चालीस हजार रुपये की मांग किया, नहीं दिया, उसका मेरा बेटा विरोध किया, इसी के कारण मेरे बेटे को झूठी मुकदमा करके मतलब जेल भेजा है।
पार्टी से कोई लेना देना नहीं है।
अरे मैं बताता हूँ, मोबाइल पर कहता है दरोगा, दरोगा कोई मतलब
नहीं तो सरकार आपकी अब तो कार्रवाई होगी ना।
देखिए एक बात मैं बता रहा हूँ, जो सरकार क्या कार्रवाई करेगी वो तो सरकार का काम है, हमारा बेटा तो जेल में है, अब अब मतलब कानून मतलब उसको जेल देगा या मतलब बेल नहीं देगा। बेल तो मतलब जज साहब देते हैं, मजिस्ट्रेट साहब देते हैं, न्यायपालिका में सारे लोगों को भरोसा है, हमको भी भरोसा है, मेरे बेटे को निश्चित रूप से मतलब जमानत होगा और वो बाहर आएंगे।
अब आते हैं bihar के राजनीति पे। बीजेपी बारह तारीख का बहुत बड़ी तैयारी कर रही थी,
मैं अधिक मैं अधिकृत नहीं हूँ bihar की राजनीति और पार्टी पर कोई बहस करने का। पार्टी का दर्जा सर्वोपरि है, उसके लिए पार्टी का लोग बिल्कुल।
अभी आप भाजपा में हैं, क्या कहेंगे? तेजस्वी यादव कह रहे थे बारह तारीख को खेला होगा, हालांकि खेला उनके साथ ही हो गया, क्या कहेंगे?
अब वो आप एगो बात बता दो, भारतीय जनता पार्टी और एनडीए सारे खेलों का जवाब दिया है, आगे भी देगा।
कल नियोजित शिक्षकों पे भाजपा दफ्तर के बाहर लाठीचार्ज हुआ, क्या कहेंगे?
अब एक बात मैं बता रहा हूँ, जो सरकार मतलब क्या करती है वो सरकार का काम है और सरकार जो कदम उठाती है वो सही करती है।
लाठीचार्ज जायज़ था?
अब लाठी चार्ज जायज़ था या नाजायज़ था वो सरकार से पूछिए।
अभी तो सरकार में ही है ना।
अरे मैं विधायक हूँ, मैं नहीं था patna के अंदर, मैंने नहीं देखा जो क्या घटना घटी, मैं मैं दरभंगा में था।
क्या कहना चाहेंगे, लाठीचार्ज जायज़ है शिक्षकों पे?
देखिए, लाठी चार्ज किसी समस्या का निदान नहीं है, लाठी चार्ज समस्या का निदान नहीं है। वार्तालाप से, लोकतंत्र में वार्तालाप से मामला को हल, मैं सरकार से आग्रह करूंगा जो शिक्षकों को जो डिमांड है उससे वार्तालाप करके और उस मामला का समाधान करे, उसकी समस्या का निदान करे।
अभी आप भाजपा में है।
बिल्कुल।
ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए Mishri Lal Yadav थे, तमाम सवालों का जवाब दिए। News4Nation के लिए अभिजीत, patna.